ओम श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल पर। मथुरा समेत देश भर में गोपाष्टमी का पर्व बहुत ही धूमधाम से हर साल मनाया जाता है। धार्मिक मान्यता के अनुसार कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि पर जगत के पालनहार भगवान श्री कृष्ण ने गौचारण शुरू किया था, इसलिए इसी तिथि पर गोपाष्टमी का त्यौहार मनाया जाता है। श्रीमद् भागवत में वर्णन देखने को मिलता है कि भगवान श्री कृष्ण ने गायों के संग खेला करते थे और उन्हें गायों से बहुत प्रेम था। इस दिन गायों सहित बछड़ों की पूजा की जाती है। पंचांग के अनुसार कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि की शुरुआत 8 नवंबर को रात ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से होगी। वहीं इस तिथि का समापन अगले दिन यानी 9 नवंबर को रात दस बजकर पैंतालीस मिनट पर होगा। ऐसे में गोपाष्टमी का पर्व 9 नवंबर को मनाया जाएगा। धर्म ग्रंथों के अनुसार भगवान श्री कृष्ण जब बाल्यावस्था में थे तब उनके सभी मित्र जंगल में गायें चराने जाते थे। एक दिन भगवान श्री कृष्ण भी उनके साथ जंगल जाने की जिद करने लगे, लेकिन माता यशोदा ने उन्हें जंगल जाने से इनकार कर दिया। लेकिन श्री कृष्ण जिद करने लगे। तब माता यशोदा ने ऋषि शांडिल्य से शुभ मुहूर्त निकलवाया और भगवान श्री कृष्ण से गायों की विधि विधान से पूजा करवाई। इसके बाद ही उन्हें गायें चराने के लिए जंगल में भेजा। उस दिन कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि थी, तभी से इस तिथि पर गोपाष्टमी का पर्व मनाया जा रहा है। इस तरह आप गोपाष्टमी की पूजा कर सकते हैं। 9 नवंबर शनिवार की सुबह जल्दी उठ के पहले स्नान आदि करें। इसके बाद हाथ में जल, चावल और फल और फूल लेकर व्रत पूजा का संकल्प लें। दूध देने वाली गायें और बछड़े की पूजा करें। सबसे पहले चंदन से तिलक लगाएं और फूलों की माला पहनाएं। एक साफ बर्तन में पानी लेकर इसमें थोड़े से चावल, सफ़ेद तिल और फूल मिलाकर गाय के पैरों पर डालें। इसके बाद गाय को रोटी, चारा या अन्य पकवान आदि खिलाएं। गौ माता से सुख समृद्धि की प्रार्थना करें। पूजा के बाद गौ माता की आरती करें। श्री गोपाष्टमी के पीछे की कथा बहुत ही दिव्य है। हमारे ग्रंथों में गौ को जानवर मानने वालों को परम पापी कहा गया है, क्योंकि गौ में तैंतीस कोटि देवता निवास करते हैं। गौ के गोबर में तो साक्षात श्री लक्ष्मी देवी का वास है। शुभ कार्यों, यज्ञ आदि से पहले गोबर से स्थान को लीपने के पीछे का यही रहस्य है कि स्वयं श्री लक्ष्मी देवी वहां विराजमान होकर सभी शुभ कार्यों को संपन्न कराती हैं। श्री राधा कृष्ण की तो प्राण है गौ माता। कार्तिक शुक्ल पक्ष की इसी अष्टमी तिथि को पहली बार श्री नंद नंदन भगवान श्री कृष्ण ने गौचारण किया था, अर्थात गाय को चराने के लिए लेके गए थे। इसी से वह गोप कहलाए और यह सुंदर तिथि श्री गोपाष्टमी कहलाई। सर्वकामना अभिलाषा व्यक्ति इस तिथि में गोगण की पूजा, गोग्रास दान, गो प्रदक्षिणा एवं गोआनुगमन इत्यादि कार्य संपादन करें और इस विशेष मंत्र का जप श्री गौ माता के सन्मुख सपरिवार प्रेम पूर्वक करें। ऐसा करने से खास कामना की पूर्ति होती है। लक्ष्मीर्या लोकपालानाम धेनुरूपेण संस्थिता घृतं वहति यज्ञार्थे यम पाश व्यपोहतु।
अर्थात जो लोकपाल वृंद की लक्ष्मी स्वरूपिणी हैं, जो धेनु रूप में अवस्थिता हैं, जो यज्ञ के निमित्त घृत वहन करती हैं, वे यमपाश से मुक्त कर देवें। कृपया इस वीडियो को लाइक व शेयर करें व चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय श्री गणेश, जय लक्ष्मी नारायण, जय राधा कृष्ण, जय गौ माता की।